हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं अजय कुमार सिंह आप सभी लोगों का अपने इस यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि NOC कैसे बनवाएं। नॉर्मली आपने देखा होगा कि अभी खास तौर से UP Polytechnic Lecturer का जो रिक्रूटमेंट चल रहा है यूपीपीएससी के थ्रू, उसमें एक शब्द है, एक, एक जगह लिखा है, एक डॉक्यूमेंट की रिक्वायरमेंट है No Objection Certificate, कि ऐसे कैंडिडेट्स जो ऑलरेडी किसी गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस में काम कर रहे हैं या गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन में, वो गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन में भी सेंट्रल गवर्नमेंट हो सकता है, स्टेट गवर्नमेंट हो सकता है, और ऐसे ऑर्गेनाइजेशंस में अगर आप काम कर रहे हैं तो आपको NOC चाहिए। और NOC क्या है, कैसे बनवाएं और अगर नहीं बन पा रहा है तो क्या करें, इसके बारे में इस वीडियो में हम डिटेल में देखेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको ये बताऊं कि NOC की रिक्वायरमेंट उन्हीं कैंडिडेट्स को होती है जो candidate ऑलरेडी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस में काम कर रहे हैं, वो चाहे सेंट्रल गवर्नमेंट हो चाहे स्टेट गवर्नमेंट हो। NOC का मतलब होता है No Objection Certificate, जिसमें ये मांगा जाता है कि जिस रिक्रूटमेंट में आप बैठ रहे हैं वो रिक्रूटमेंट, वो ऑर्गेनाइजेशन वाले आपसे चाहते हैं कि आप जिस ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हैं उनकी अथॉरिटी से आप ये एक सर्टिफिकेट दीजिए कि वो अथॉरिटी बोल रही है कि हमारा एम्प्लॉई आपके रिक्रूटमेंट प्रोसेस में पार्टिसिपेट कर रहा है, तो इससे हमें कोई ऑब्जेक्शन नहीं है। और इसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं कि अगर आप प्रॉपर चैनल से NOC ले लेते हैं और उसके बाद अप्लाई करते हैं तो पिछले एम्प्लॉयर के पास जितने भी आपके लीव्स क्रेडिट रहते हैं या फिर, अ, कुछ अमाउंट रहता है या सीनियरिटी रहती है, कई बार जब आपकी फाइनल सिलेक्शन हो जाता है आपका, तो वहाँ की सीनियरिटी या लीव्स जो है आपके इस डिपार्टमेंट में कई बार कैरी फॉरवर्ड हो जाते हैं अगर आप प्रॉपर तरीके से NOC लेके अप्लाई किए हुए हैं तो। लेकिन दोस्तों ये भी बात सही है कि NOC मिलना इतना आसान नहीं होता है। जिस ऑर्गेनाइजेशन में आप काम करते हैं उसके अधिकारी, उसके ऑफिसर्स NOC इतनी आसानी से आपको नहीं देते हैं। कई बार मिल भी जाता है अगर आप लकी हैं, अच्छे ऑर्गेनाइजेशंस में हैं, आपके अपने अधिकारियों से बढ़िया, अ, इक्वेशंस हैं, समीकरण अच्छे हैं तो बन भी जाते हैं। लेकिन कई बार ऐसे केसेज होते हैं जबकि NOC आपको मिलता नहीं। उस केस में आप क्या करें, कैसे बचें, इसको चलिए डिटेल में हम देखते हैं अब। तो दोस्तों सबसे, अ, पहली बात तो ये हो सकती है कि आप जो वीडियो आप देख रहे हैं लेकिन आप किसी गवर्नमेंट, आप स-, किसी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन में काम ही नहीं करते। पहली बात तो ये हो सकती है कि आप गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन में काम ही नहीं करते हैं, तो फिर आपको NOC की कोई ज़रूरत नहीं है। दूसरी बात ये हो सकती है कि आप गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन में काम करते हैं और आपको NOC के लिए अप्लाई किया और आपको NOC मिल भी गया, तो भी आपके लिए कोई टेंशन की बात नहीं है, आप परफेक्ट हैं एकदम पूरी तरीके से। तीसरी बात ये हो सकती है कि आप गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन में काम करते हैं लेकिन आपने अपने रिक्रूटमेंट के टाइम पे ये अनाउंस नहीं किया है या बताया ही नहीं है यूपीपीएससी को कि आप सेंट्रल गवर्नमेंट में काम करते हैं या स्टेट गवर्नमेंट में काम करते हैं तो भी आपको NOC देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन इसमें जो भी बेनिफिट्स हैं, छुट्टियाँ वगैरह हैं वहाँ पे, वो आपके लैप्स हो जाएंगे जब आप रिज़ाइन करेंगे, तो यहाँ पे ऐड ऑन नहीं होगा। ये थोड़ा सा आपको नुकसान होगा, लेकिन और NOC वगैरह देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। चौथा केस जो सबसे बड़ा दिक्कत करता है वो है, उसके बारे में डिस्कस करेंगे हम। वो ये है कि आपने UPPSC को तो ये बता दिया, चौथे केस में आपने UPPSC को तो आपने बता दिया कि आप गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन में काम करते हैं, लेकिन जब आपने अप्लाई किया है अपने ऑर्गेनाइजेशन में और तो अब आपको NOC नहीं मिल पा रहा है, NOC नहीं मिल पा रहा है। इस केस में क्या होगा? इस केस में आप देखेंगे कि जब आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा तो रिजल्ट में आपके नाम के आगे औपबंधिक या प्रोविजनल लिख के आएगा कि आपका सिलेक्शन अभी प्रोविजनल है और अभी आपको NOC certificate submit, no objection certificate submit करना है। और आप ये देख पा देख रहे हैं कि आपके जो करंट ऑर्गेनाइजेशन में जहाँ पे आप काम कर रहे हैं वहाँ से NOC मिल नहीं रहा है, तो क्या होगा? आपके पास सिक्सटी डेज का टाइम है, उसमें सबमिट करना है। इन that case आप अगर सिक्सटी डेज में वो सर्टि वो NOC सर्टिफिकेट NOC जो है अगर UPPSC को नहीं देते हैं तो आपका फाइल जो होगा वो आगे डिपार्टमेंट की तरफ फॉरवर्ड नहीं होगा UPPSC की तरफ से, जहां से कि आपको ज्वाइनिंग लेटर या ज्वाइनिंग की आगे की फर्दर की फर्दर प्रोसेसिंग होनी है वो नहीं हो पाएगी। तो इस केस में क्या होता है, UPPSC की तरफ से कोई आपसे कांटेक्ट करेगा और आपको बताएगा कि आपका सिलेक्शन हो चुका है और सिलेक्शन के टाइम पे आपने ये बात बोली थी कि हम विद इन सिक्सटी डेज आपको NOC दे देंगे और अभी तक आपका NOC हमको मिला नहीं है, तो क्या किया जाए? तो आप उनको बताएंगे कि सर ऐसी ऐसी बात है, हमें NOC वहाँ से नहीं मिल पा रहा है। तो यहाँ पे एक काम होता है कि आपको UPPSC में जाके एक एफिडेविट देना पड़ता है, एक एफिडेविट देना पड़ता है। उसमें ये लिखना पड़ता है कि आप हमारी फाइल आगे फॉरवर्ड कर दीजिए और जब मुझे ज्वाइनिंग लेटर आएगा तब मैं यहाँ से रिलीविंग लेटर लेके जाऊंगा, यानी रिज़ाइन करके पिछले ऑर्गेनाइजेशन से रिलीव कर चुका रहूँगा। ये शपथ पत्र आप उनको देते हो। जब ये शपथ पत्र आप दे दोगे कि मैं रिज़ाइन दे के रिलीविंग लेटर लेके ही जाऊंगा ज्वाइन करने, तब फिर आपकी फ़ाइल को प्रोसेस की जाती है। तो सबसे बड़ी बात तो ये है कि अगर आप सेंट्रल गवर्नमेंट किसी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन में नहीं है तब तो कोई दिक्कत ही नहीं, सेंट्रल गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन में हैं, किसी भी या स्टेट गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन में हैं और NOC मिल गया है तो भी कोई दिक्कत नहीं। लेकिन और आपने अगर बताया ही नहीं है कि आप अनाउंस ही नहीं किया कि आप गवर्नमेंट एम्प्लॉई हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं, आपको NOC देने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आपको बेनिफिट्स नहीं मिलेंगे। लास्ट वाले में है आपने अनाउंस कर दिया है, बता दिया यूपीपीएससी को कि आप सेंट्रल मतलब गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन में काम करते हैं, लेकिन अब आपके पास NOC बन के नहीं आ पा रहा है। इन दैट केस आपको साफ-साफ एक एफिडेविट बनवाना पड़ेगा। उस एफिडेविट में ये लिख के देना पड़ेगा कि जब मेरी फाइनल ज्वाइनिंग आ जाएगी तो मैं ज्वाइन करने आऊँगा, तो जो मेरा करेंट ऑर्गेनाइजेशन है वहाँ से रिलीविंग लेटर लेके ही आऊँगा। यानी आप रिज़ाइन करके रिलीविंग लेटर मिलेगा, वो लेके जब पहुँचेंगे तो आपकी फिर ज्वाइनिंग हो जाएगी। इससे रिलेटेड एक एफिडेविट आप यूपीपीएससी में सबमिट करेंगे सिक्सटी डेज के अंदर या जब उनकी कॉल आएगी तब, तो उसके बाद वो आपकी फाइल को आगे प्रोसेसिंग के लिए फॉरवर्ड करेंगे डिपार्टमेंट में, टेक्निकल एजुकेशन डिपार्टमेंट के पास। तो ये एक सारा इशू है जो कि NOC से रिलेटेड जो भी पॉसिबल सिचुएशंस हो सकते थे, चारों के बारे में मैंने डिटेल में बता दिया है। फिर भी अगर आपको कोई इशू लगता है तो आप ज़रूर हमसे कांटेक्ट करें, कमेंट बॉक्स में लिखें, मैं उसका पॉसिबल जो भी मेरी मेरी समझ के अकॉर्डिंग रिप्लाई होगा वो करूँगा। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो NOC से रिलेटेड, NOC से रिलेटेड अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो, लगा हो कि इसमें जो जानकारी मिली है वो आपके लिए फ़ायदेमंद है, तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि आने वाले वीडियोज़ में जो भी चीज़ें मैं बताऊं वो आप आराम से देख पाएँ। Thank you very much for watching this video. अभी के लिए मैं ये वीडियो क्लोज करता हूँ। Thanks a lot.